आज मैं बताने वाला हूं किया सोनेट के बारे में जो एक्सपोर 2020 में बताई गए थी जिसका सीधा मुकाबिला मारूती वीटारा ब्रेजा, हुंडेई वेन्यू, टाटा नेक्शन और महेंदरा SUV 300 फोर्ड इको स्पोर्ट से होने वाला है किया सोनेट जो फरवरी में लोंच होने वाले थी लेकिन COVID-19 के चलते हुए इसकी लोंचिंग डेट में डेले हो गई अंदर के सूतरों से मिली हुई खबरों से पता चलता है किया सोनेट ओकस्ट लास्ट वीक या नमेंबर फर्स्ट वीक में लोंच होगी और उसकी जो एक्स्पेंडेबल प्राइज होने वाली है वो आठ लाग से बारा लाग के बीच डिजैन के भारे में बताओं तो ये बिलकुल बेबी सेल्टूस जैसी दिती है अगे से इसकाजो फ्रन्ट है वो रौठ पसन है अब साइड प्रॉफाइल की बात करें तो इसकी साइड प्रॉफाइल भी मुझे बहुत पसन आई जिसमे आपको मिलेंगे प्लास्टिक के काट सीपलर भी इसका बहुत बढ़िया है जिसमें आपको मिलता है एक छोटा सा ग्लास वील पेज जो ये रेड कलर की लाइनिंग दिख रही है वो इसे एक मस्कुलर लुक देता है रियर की बात करें तो रियर में मुझे जो इसकी लाइट है वो बहुत बढ़िया लगी जि दिखने में तो ये गाड़ी मुझे वेन्यू से बहुत बढ़िया दिखी है एंटीरियल के बारे में अभी हमें कुछ भी पता नहीं है क्योंकि हमें उपर से कुछ भी इंफ्रमेशन मिली नहीं है लेकिन फीचर्स के बारे में ये गाड़िया बहुत बढ़िया रहने वाल है इसमें आपको मिलने वाला है वेनियू जैसे प्लेटफरम और वेनियू जैसा ही इंजिन इसलिए वेनियू और इसमें कुछ ज्यादा परक नहीं दिखाएगा आपको बोट स्पेस की बात करें तो तकरीबन 300 लिटर के आसपास उसका बोट स्पेस रहने वाला है किया सेल्टिस की लाजवाब सफलता के बाद इसमें भी लगबग आपको सबी वही फीचर मिलने वाले हैं जो बहुत बैतरिंग फीचर से बात करें इसकी इंजिन की तो यह गाड़ी तीन वेरियंट में आपको मिलने वाली है 1.2 कापा ड्यूल वीवीटी पेट्रोल एंजिन जो पावर जनरेट करता है 83 पीएस पे 6000 आर्पीएम और टोर्क जनरेट करता है 113 नम पे 4000 आर्पीएम उसका दूसरा इंजिन है 1.2 पेट्रोल एंजिन जो पावर जनरेट करता है 120 पीएस पे 6000 आर्पीएम और तोर्क जनरेट करता है 171 नम पे 4000 आर्पीएम उसके बाद आता है उसका 1.5 लिटर यूवी सी आर्डी आई डीजल इंजिन जो पावर जनरेट करता है 100 पीएस पे 4000 आर्पीएम और टोर्क जनरेट करता है 240 नम 2750 आर्पीएम पे सेप्टी की बात करें तो ये NCAP करस्ट टेस्टिंग में भी 4 स्टार स्टाप्ट कर जुकी है किया सेल्टोस के सेप्टी फीचर्स में आपको मिलेंगे ड्यूल फ्रन्ट एर्बेट ABS with EBD रियर पार्किंग सेंसर विथ और रियर व्यू केमेरा स्पीड एलर सिस्टम पेसिंजर सीट बेल्ट रिमाइंडर फीचर्स के भारे में तो सॉनेट ला जवाब है हम अभी जा रहे हैं वीडियो के आखरी पार्ट में अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमारी चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारी नजर किया सॉनेट पर ही है जैसे हमें कोई अपडेट मिलेगा तो हम आप से शेर करेंगे